जैसे कि हमने देखा कि अगर हमने पर्मेरेंट चेंज करनी है अपने URL के अंदर है तो हम वह 301 डीडिरेक्ट यूज़ कर सकते हैं लेकिन अक्सर हम पर्मेरेंट चेंज़ नहीं कर सकते हैं यूरिल के अंदर तब हम कैसे उसको क्याप्रिकेशन को हैंडल करेंगे तो उसकी एक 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 जैसे कि मैंने पहले बताया कि मॉबाइल स्टोर की एक जैसे हम दुबारा लेंगे और ये तीन यूरिल जैसे आप देख सकते हैं ये तीन यूरिल हमें चाहिएं क्योंकि कस्टमर जब फिल्टर करेगा तो वो यूरिल के थ्रू ही फिल्टर होगा और ये software इस तरह से बने वे होते हैं क्योंकि इसके इलावा option नहीं है तो आपको software नहीं ये URL चेंज करने ही करने है अगर आप इसको redirect कर देंगे कि for example अगर second URL भी first पर चला जाए और third URL भी first पर चला जाए तो उसको कभी filtering चलेगी ये नहीं वो software ब्रेक हो जाएगा और वो filter नहीं कर सेगेगा अपना content so इसको कैसे handle करना है इसको handle करने के लिए basically एक canonical tag गूगल इंटर्ड्यूस करवाया ये जिसे हमसे meta tags होते हैं उसे हमसे canonical tags भी होते हैं तो पहले अगर आप देखें कि example में दोबारा उसी की लूँगा कि मैंने एक mobile store पे जाकर अपनी COD यानि cash on delivery और four plus ratings जब उसको select की तो आप देखें कि निची URL में वो proper filter होता जा रहा है अब इससे मुझे क्या नजर आ रहा है मुझे वो content नजर आ रहा है या वो mobile नजर आ रहे हैं जो cash on delivery पे मिल सकते हैं और जो basically four star या उससे ज़्यादा की ratings रखते हैं इसको enable करने के लिए मुझे क्या करना है मुझे canonical tag लगाना है उस main page के ओपर जिसकी ये copy बनते जा रहे हैं क्योंकि अगर मैं canonical tag नहीं लगाऊंगा तो इसको redirect कर दूँगा तो ये system break हो जाएगा ये URL create ही नहीं होगा जब URL create नहीं होगा तो filter भी नहीं लगेंगे तो canonical tag देखने में कुछ इससरा का लगता है आपको ये किसी भी website में अगर आप explore करें तो उट्स में जागे आप देख सकते हैं canonical का word लिखेंगे तो आपको canonical tag इससरा का लिखावा नजर आएगा इसमें होता क्या है कि आप जितनी भी copies आप बनते हैं आप बनती हैं सिस्टम वाइड आप एक उसको command दे देते हैं कि भाई इस main page का ये canonical tag है तो इससे ये होता है कि जितनी भी copies बनती हैं Google जब उसको crawl करता है उसको उसका code पढ़ता है वो देख लेता है कि अच्छा भाई ये page तो है लेकि इसकी एसल page ये ही है तो उसको वो क्या करेगा कि आप जैसे ये देख सकते हैं कि एक original content जो आपका main content है वो आपका वहीं रहेगा आप यतनी copies बनाते चले जाएंगे उसके canonical tag लगे वे होंगे तो वो वापिस Google देखेगा कि अच्छा भाई मैने तो सिरफ main page ही index करना है मैंने बाकी pages index नहीं करने क्योंकि Google को हम वाजिया लफजों में canonical tag से थूरू ये बता रहे हैं कि भाई ये copy है इसका content index मत करो ये उस main page की copy है सिरफ उसका content index करो तो हम जो filtered criteria है वो Google में नहीं चाहते हम स्मार्टफून का page चाहते है जब वो हम उसको optimize करेंगे अगर उसके साथ हम multiple pages उसके sub pages जिसमें four ratings की criteria three ratings का one का five का मतलब इतने सारे criteria बनेंगे और इतने सारे उसकी copies बन जाएंगी कि वो सब duplicate में count होंगे Google हमें penalty के तहत हमें ranking हमारी खतम कर देगा तो ये काफी serious issue है अगर इसको आप नहीं ध्यान देंगे तो ultimately आप rank ही नहीं कर रहेंगे और आप a competitor आपके उपर rank कर जाएगा तो आप अपनी website कर रहे हैं या किसी भी client की website कर रहे है चाहे वो regular website है चाहे वो e-commerce की website है duplicate जो content है वो create हो जाता है उसको आपने fix करना होता है तो यह चीज़े मैनुल करने के लिए हैं अगर आप WordPress यूज़ कर रहे हैं तो WordPress में भी plugins मिल जाते हैं जिससे Yoast का plugin automatically हर पेज़ पे एक canonical tag खुद ही डाल देता है और Yoast का अगर SEO का plugin आप WordPress में डालें तो आप अप canonical tag डालने की ज़रुरत नहीं है लेकिन अगर आपने दो पेज़ी बनाए हैं और आप दोनों समझते हैं कि दो डिफरेंट पेज़ीस हैं तो डिफरेंट कॉंटेंट हैं लेकिन आप नहीं चाहते हैं कि Google आपको पेनलाइज करे उन दो पेज़ीस की वज़ा से तो आप उसकी सेटिंग में जाकर उस डुप्लिकेट पेज़ के उपर में पेज़ का वो जूरिल डाल सकते हैं यह प्लग इन क्या करेगा यह प्लग इन आपके इस जूरिल को उसके उपएज़ा canonical डाल देगा और जब भी वो गूगल इसको क्राल करेगा वो देख लेगा यह एक कॉपी है उस में पेज की और मुझे कॉपी को इंडेक्स नहीं करना मुझे में पेज को इंडेक्स करना है और जब भी कोई यूजर सर्च करेगा तो उसको सिरफ एक ही पेज Google में नज़र आएगा, तो ये एक और तरीका है duplication को रोकने का, जिसमें आप 301 redirect नहीं लगा सकते, वहाँ पर आप Canonical Tags से duplication हैंडल करते हैं